हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। Welcome back to Sakhi makeup studio. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ फुल हैंड wella Bleach. इसे Liquid Bleach भी कहते हैं। इसे करने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है यह मैं आपको बताऊंगी, आपको दिखा रही हूँ। इसके लिए हमें एक बाउल, एक वेला का ब्लॉन्डर, ट्वेंटी वॉल्यूम डेवलपर, दो हमने यहाँ पे ब्रश रखे हैं, टिश्यू है, टावल है और क्लिनजिंग मिल्क है। ये मैं आ, पहले इनके हैंड को क्लीन कर रही हूँ ताकि सारी डस्ट वगैरह सब निकल जाए ब्लीच एप्लीकेशन से पहले। इसे Liquid Bleach भी कहते हैं। इनके हाथों को मैं अच्छी तरीके से क्लीन कर रही हूँ। उसके बाद फिर मैं इस पर ब्लीच अप्लाई करूँगी। ब्लीच कैसे बनाऊंगी ये मैं आपको दिखाऊंगी अभी। और ये ब्लीच इतनी अच्छी है, पाँच से सात मिनट में हो जाती है और क्लाइंट इसे बहुत पसंद करता है। यह लाइट और स्ट्रॉन्ग दोनों ही हेयर पे हम कर सकते हैं। इसका रिजल्ट ऑसम होता है, लेकिन ये घर पे नहीं करनी चाहिए। ये मैं आपको पर्सनली एडवाइस कर रही हूँ। ये अगर आप पार्लर में कराएं तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि स्टाफ वहाँ एक्सपर्ट होता है, वो करता रहता है ब्लीच, तो उसको पता होता है कि इस ब्लीच को कैसे किया जाता है। तो मेरी पर्सनल एडवाइस है कि आप ये पार्लर से ही कराएं, घर में ये ना ट्राई करें तो बेहतर होगा आपके लिए। ये बहुत ही सावधानी पूर्वक की जाती है ब्लीच, क्योंकि इसमें डेवलपर डलता है जो हम हेयर पे भी यूज़ करते हैं। और ये अमोनिया बेस, अमोनिया तो क्या सारी ब्लीचों में होता है, पर इसमें ट्वेंटी वॉल्यूम डेवलपर हम डालते हैं। टेन भी डाल सकते हैं, पर वो थोड़ा सा स्लो काम करता है टेन वॉल्यूम ना, तो तकरीबन हम पार्लर में ट्वेंटी वॉल्यूम ही डालते हैं इसके अंदर। तो ये मैं आपको इसका रेशो दिखाऊंगी कि ये कैसे बनाई जाती है। इनके हाथ मैंने क्लीन कर दिए हैं, आप देख सकते हैं। इन ये ज़्यादा हेयर ही नहीं है, इनके ज़्यादा हेयर नहीं है, लेकिन टैनिंग है इनके हेयर पे। तो ये चाहती हैं कि भाई मेरी ना सारी टैनिंग रिमूव हो जाए। इसको टैन ब्लीच भी कहते हैं। ये मैंने वेला का ब्लॉन्डर लिया है बाउल में, दो स्पून काफ़ी होता है दोनों हैंड के लिए। अब हम इसमें मिलाएंगे ट्वेंटी वॉल्यूम डेवलपर। ये आप देखिएगा कितनी कम क्वांटिटी में हम इसको मिला रहे हैं। ये ज़्यादा नहीं डालना पड़ता, हल्का सा ही डालना पड़ता है। ये देखिएगा आप, बिल्कुल थोड़ा सा एक स्पून के आसपास ही, या दो स्पून आप कह सकते हैं कि दो मैंने स्पून अगर ब्लॉन्डर लिया है तो दो स्पून के आसपास आप बोल डालें। लेकिन ये स्ट्रॉन्ग होती है क्योंकि डेवलपर है, तो मैं इसमें थोड़ा सा क्लिनजिंग मिल्क ऐड कर रही हूँ।
ताकि ये थोड़ी माइल्ड हो जाए। और इस ब्लीच को करने से पहले, ये क्या क्रीम ब्लीच भी हुई, कोई भी ब्लीच हुई, चाहे फेस पे हुई या बॉडी पे हुई, कहीं पर भी हम कोई भी ब्लीच करते हैं तो पहले कृपया करके चेक कर लें कि कहीं एलर्जी तो नहीं है, कहीं दाने तो नहीं है, तो वहाँ ब्लीच बिल्कुल ना लगाएँ, क्योंकि ये अमोनिया बेस होती है तो ये ईचिंग कर सकती है कहीं भी। और बहुत ही कम क्वांटिटी में हम लगा रहे हैं, कोई भर भर के नहीं लगा रहे हैं। एप्लीकेशन बहुत ही आराम से करें। और ये मुश्किल से पाँच या सात मिनट के अंदर ये ब्लीच हो जाती है और क्लाइंट भी बहुत खुश हो जाता है कि मैं जल्दी फ्री हो गया। ये देखिए कितने हम कम क्वांटिटी में लगा रहे हैं, पतली पतली ब्लीच लगा रहे हैं, शायद इसीलिए इसको Liquid Bleach का नाम दिया जाता है। तो लिक्विड, Liquid Bleach के अगर कोई आप कोई कहे कि भाई Liquid Bleach हमें करानी है तो आपको समझ आना चाहिए कि ये wella Bleach की ही बात कर रहे हैं। ये देखिए एल्बो भी इनकी कितनी ब्लैक हुई है, तो इसको भी हम लगाएँगे यहाँ पर, ये सारी टैनिंग हटाएगा इसमें। और ऐसे धीरे धीरे आप इसको पूरे हैंड पर स्प्रेड करेंगे ब्लीच को, और ज़्यादा भर भर के नहीं लगानी है, कम क्वांटिटी में ही लगाना है इसको। और बहुत ही सावधानी रखनी चाहिए इसको लगाते वक्त। ये चाहे आप बॉडी पे, इसको बॉडी पे भी कर सकते हैं, फेस पे भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि ये हैंड पे ही करनी होती है या पर्टिकुलर किसी उसके लिए बनी है, आप इसको फुल बॉडी पे भी कर सकते हैं। बस थोड़ी सावधानी की हमें ज़रूरत होती है कि इसको कैसे करते हैं। और क्लाइंट की टैनिंग तो ये बहुत जल्दी रिमूव कर देती है ये वाली ब्लीच। ये देखिए पूरे हैंड पे हमने इनको लगाया है, नीचे फिंगर तक भी लगा रहे हैं, आराम आराम से पूरे हाथ पे इसको स्प्रेड किया है, फिंगर पे भी लगा रहे हैं। ऐसे आप लिक्विड ही नहीं, क्रीम ब्लीच भी लगा सकते हैं। ये देखिए हमने पूरी इसके हाथों पे लगा दी है ब्लीच। अंडर आर्म्स पे भी लगा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि अंडर आर्म्स पे आप नहीं लगा सकते, और मेरी क्लाइंट ने मना किया कि नहीं, उनको नहीं लगवानी, तो हमने नहीं लगाई। और ये हम दूसरे हाथ पे भी लगा रहे हैं इनको। इनकी कोई एलर्जी नहीं थी, इनको कोई इनको रैशेस वगैरह नहीं थे। हाँ, और अगर किसी की स्किन में रैशेस हैं तो भी आप ये ब्लीच ना लगाएँ। यही क्या, आप क्रीम ब्लीच भी बहुत सावधानी पूर्वक लगाएँ, अगर करनी भी पड़े तो उस पोर्शन को छोड़ दें, उस पोर्शन पे ब्लीच ना लगाएँ, चाहे क्रीम हो या लिक्विड हो, कोई भी हो।
कहीं भी कुछ रैशेज़ हैं या कहीं जख्म है, कुछ है, तो वहाँ पे ब्लीच नहीं लगानी चाहिए हमें, छोड़ देना चाहिए हमें उस पोर्शन को। हैंड पे भी लगा रही हैं, फिंगर में अच्छी तरीके से। छोटे छोटे जो हेयर्स होते हैं वो भी ब्लीच हो जाते हैं, जो हमारी उंगलियों में होते हैं, बीच में उंगलियों के। कभी कभी जो वैक्स से नहीं निकल पाते, इतने छोटे छोटे हेयर होते हैं, तो ब्लीच करने से जो फाइन हेयर जिन्हें हम कहते हैं वो भी ब्लीच हो जाते हैं, तो हाथों में ना एक ग्लो आ जाता है, चमक आ जाती है। और पाँच या सात मिनट भी नहीं हुए हैं इनको लगाए हुए हैं, ये हम चेक कर रहे हैं इनकी ये ब्लीच, और ब्लीच हो गई है। अब ठंडे पानी से आप नॉर्मल पानी ले सकते हैं, गर्मी है तो थोड़ा ठंडा भी ज़्यादा ले सकते हैं, आइस वाला भी ले सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। पर नॉर्मल पानी से हम इनको सारा ये क्लीन कर रहे हैं। और बहुत अच्छी तरीके से ब्लीच हटानी चाहिए, कहीं रह ना जाए, इस चीज़ का हमें स्पेशल ध्यान रखना चाहिए। ब्लीच को अच्छी तरीके से क्लीन करके सुखा देना चाहिए हाथों को। ये देखो हमने पूरी इनकी ये जो ब्लीच है अच्छी तरीके से क्लीन कर दी। एल्बो एल्बो देखो कितनी साफ़ हो गई है इनकी, और हाथों में एक फ्रेशनेस आ गई है बहुत अच्छी तरीके से ना। और ज़्यादा तेज़ हाथों से नहीं रगड़ना चाहिए, बिल्कुल आराम से। सॉफ्ट कोई टावल हो या टिश्यू हो, उससे ब्लीच को उतारना चाहिए। किसी हार्ड टावल से नहीं इसको उतारना चाहिए, नहीं तो रैशेज हो जाएँगे। बहुत अच्छी तरीके से क्लीन करके ये दूसरे हाथ पे भी हम हटा रहे हैं इसको। बहुत अच्छा रिज़ल्ट है इस वाली ब्लीच का। और इसकी सबसे अच्छी बात यह है, जो पार्लरों में क्लाइंट को जो सबसे ज़्यादा पसंद आती है कि क्लाइंट के पास इतना टाइम तो होता नहीं, देखो वो बस फटाफट से आता है और जल्दी जल्दी से बस मुझे कुछ कर दो, मेरी टैनिंग हट जाए। तो ये ब्लीच तो जैसे रामबाण है उनके लिए, फटाफट से इंस्टेंट ग्लो लाती है ये ना। और पार्लरों में ब्राइड को तो तकरीबन हम लोग ना यही ब्लीच ज़्यादा करते हैं। देखो सारा अब ब्लीच हटाई है तो मैं क्लाइंट को ऐसे नहीं भेज सकती हूँ, तो ये मैं उनको एक पैक लगा रही हूँ ब्लीच के बाद। इतनी देर बैठेगा क्लाइंट, तो ये मैं उनको पैक लगा रही हूँ ताकि स्किन में कोई हल्की फुल्की रेडनेस हो या कुछ हो तो पैक उसको कूल कर देता है। ये मैं कूलिंग पैक लगा रही हूँ और एक सारे पोर्स को टाइट भी कर देगा ये, एक फ्रेशनेस आएगी। और सबसे अच्छी बात है कि क्लाइंट को भी अच्छा लगता है कि मेरे को एक अच्छा ट्रीटमेंट दिया जा रहा है पार्लर में। पार्लर में तो देखो देना भी चाहिए, हमारे पास क्लाइंट आता है तो हमें बहुत अच्छी तरीके से उसका ध्यान रखना चाहिए। ये पूरे हैंड पे लगा रहे हैं हम इसको, क्योंकि क्लाइंट तो हमारे पास एक अच्छी सर्विस के लिए ही आता है, तो हमें इस चीज़ का स्पेशल ध्यान रखना चाहिए कि हम एक अच्छी सर्विस भी दें क्लाइंट को। इस सेकेंड हैंड पे हम लगा रहे हैं इनको, और ये पैक भी पाँच से सात मिनट, ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट लगेंगे, सूख जाएगा ये पैक। और इसमें जो ऑयल बेस है, ये मेरा जो पैक है थोड़ा मास्क है, ये ऑयल बेस है, तो ये एक स्किन में ग्लो लाएगा और पोर्स क्लोज कर देगा। अच्छा पैक है ना, ठंडक का एहसास देगा मेरे क्लाइंट को ना, और क्लाइंट को अच्छा भी लग रहा है, वो खुद भी मुझे कह रहा है कि नहीं उसको अच्छा लग रहा है। ये ये दोनों हैंड पे अच्छी तरीके से लगाया है हमने। आपको भी I hope आपको भी ये सब अच्छा लगेगा देखने के बाद। आप भी पार्लर में जाओगे तो कहोगे नहीं हाँ हमें भी Liquid Bleach कर दो, wella Bleach कर दो। और ये देखो पैक सूख गया है, ये हम हटा रहे हैं इनका पैक। बहुत ही अच्छे हो गए हैं इनके हाथ ना। और अभी वैक्स नहीं कराई है इन्होंने, वैक्स कराएँगे तो और फ्रेशनेस आएगी। अभी तो सिर्फ ब्लीच ही कराई है इन्होंने, ब्लीच से ही इतनी अच्छी फ्रेशनेस आ गई है इनको। और ऊपर से हमने पैक लगाया है तो और अच्छा लग रहा है इनको ना, बहुत अच्छी फ्रेशनेस आई है इनके हाथों में ना। दूसरे हैंड को भी हम ऐसे ही थोड़ी सी मसाज कर रहे हैं हम, क्योंकि पैक इतनी देर में थोड़ा ड्राई हो जाता है दूसरे हाथ तक आते आते, तो इसको, और वैसे भी कोई भी पैक हो मास्क हो, उसको थोड़ा सा मसाज करके ही उतारना चाहिए। फेशियल में भी हमें ऐसा ही करना चाहिए, डायरेक्ट हमें नहीं उतारना चाहिए अगर वो ड्राई हो रहा है तो। आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और हमें बताएं कमेंट्स करके कि आपको और किस टाइप की मेकअप से रिलेटेड या पार्लर से रिलेटेड कैसी आपको वीडियो चाहिए, तो वो आप हमें ज़रूर बताएं। जब तक आप हमें बताएंगे नहीं तो हमें पता नहीं चलेगा। मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं कुछ अच्छे से अच्छी वीडियो बनाऊं, कुछ अच्छी नॉलेज दूं।
बाकी आप अगर मुझे बताएँगे तो मैं और वीडियो बनाऊँगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, शेयर करें। और ये हम इनको क्लिनजिंग लगा रहे हैं लास्ट में कि उन्होंने बाहर जाना है। तो मैं कभी भी अपने क्लाइंट को ना ऐसे नहीं भेजती। फेशियल के बाद भी मैं हमेशा सनस्क्रीन भी ज़रूर लगाती हूँ फेशियल के बाद भी, चाहे वैक्सिंग हो या फेशियल हो, कुछ भी हो, मैं अपने क्लाइंट को कभी ऐसे नहीं जाने देती। हमेशा पूरा ध्यान रखती हूँ अपने क्लाइंट का ना, और क्लाइंट भी खुश होता है इन चीज़ों से ना। I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, शेयर करें और पार्लर से रिलेटेड जैसी भी आपको वीडियो चाहिए हो तो मुझे ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और देखिए ये कितने खूबसूरत लग रहे हैं ब्लीच के साथ हैंड इनके।